हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ फिर से एक नेक डिजाइन शेर करने वाली हूँ यह नेक डिजाइन हम यूपर ही आपको बनाके दिखाएंगे यूपयों पहले सी ही यहां पर बनाके रेडी कर रखा है तो आप इसपर ही डिजाइन बनाना देखेंगे तो यह इसकी ले इन कपड़ों की लेंथ और जो चोड़ाई लंबाई है वो सेम होगी वो होगी त्री इंच तो इस तरह के से हम बहुत सारे कपड़े हमने एक्स्ट्रा पहले से ही कट करके तयार कर रखे हैं आपको यदि यू नेक डिजैन नहीं बनाना आता है तो आप मेरे ही चेनल पर जाकर सर्च करें और नेक डिजैन बनाना सीख सकते हैं इन कपड़ों को हम चार पार फोल्ड करेंगे और फिर ये नेक डिजैन की जो लुपी सी है एक वो बनाएंगे और इस पर यहां से इस तरह से पकड़ते हुए इस गले पर नीचे की तरफ रखके पिल्कूर कॉर्णर पर गले की पट्टी पर हम सिलाई लगाएंगे चलो हम स्टार्ट करते हैं इस तरीके से मैंने तो चार बार फोल्ड करके पकड़ रखा है अब हम इसको मशीन के नैक जो बना रखा है उसके नीचे रखते हुए एक इंच छोड़ देंगे कंधे की सिलाई के लिए फिर हम इस पर लगे लगा रहे हैं इसको सिलने के बाद हम दूसरे लेंगे वन फोल्ड टू फोल्ड और त्री एंड फोर फिर इस तरह का कुछ बनकर हमारे सामने आयेगा फिर इसको दीरे दीरे फिंगर्स की साहिता से एक दूसरे की पास रखते हुए हम दीरे दीरे सिलते जाएंगे झाल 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 आप देखिए मैंने पूरी नेक पे डिजाइन बना की रैडी कर रखा है यह पूरा लगाने के बाद हम इस पर एक पेर का गैप रखते हुए सिलाइ लगाएंगे डबल सिलाइ ताकि इस पर अच्छे से सैट ओ जाए और फिर जो बाकी बच जाएगी लुपी उसको कट करते हुए हम तुरपाई कर देंगे तो देखिए डबल सिलाइ एक पेर पर फिनिशिंग से करते हुए जारो तरफ से गोलाई में गुमाते हुए लगाएंगे ये नैक डिजाइन आपको कैसी लगी कमेंट्स करके जरूर बताना मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना लाइक करना एंड शेर करना बाई